हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग आदर्शवाद यानी कि idealism के बारे में बात करेंगे। आदर्शवाद जो है पाश्चात्य दर्शन की प्राचीनतम सबसे पुरानी विचारधारा है। जैसे आपकी विचारधाराएँ तो बहुत सी हैं, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, यथार्थवाद। आदर्शवाद जो है उनमें सबसे पुरानी विचारधारा है। ये विचारधारा ब्रह्मांड को ईश्वर द्वारा निर्मित मानती है और मानती है कि वस्तु जगत यानी कि जिस जगत में हम रह रहे हैं, भौतिक जगत की अपेक्षा आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है। यानी कि इन्होंने आध्यात्मिक जगत को अधिक वैल्यू दी है, ठीक है। और क्या कहते हैं कि मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य है आध्यात्मिक मूल्यों को पाना, मोक्ष की प्राप्ति करना, ठीक है। ये ईश्वर को अंतिम सत्य, मतलब ईश्वर ही सब कुछ है और आत्मा को ईश्वर का अंश मानती है, ठीक है। इस विचारधारा के अनुसार मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य है आत्मानुभूति, आत्मा में विलीन हो जाना, आत्मा की प्राप्ति करना, ठीक है। आत्मा की अनुभूति करना ही इस विचारधारा का अंतिम उद्देश्य है। अगर हम आदर्शवाद के अर्थ की बात करें तो आदर्शवाद को हम अंग्रेजी में कहते हैं idealism. आदर्शवाद शब्द idealism का हिंदी रूपांतरण है। अब idealism जो है आइडिया और इज्म दो शब्दों से मिलकर बना है। आइडिया का अर्थ होता है विचार और इज्म का अर्थ क्या है, वाद, एक विचारधारा, ठीक है। इसलिए इसे क्या विचारवाद भी कहते हैं। अगर हम आदर्शवाद के समर्थकों की बात करें तो सुकरात, प्लेटो, डेकार्ट, बर्कले, कांट और हीगल जो हैं ये आदर्शवाद के प्रमुख समर्थकों के रूप में माने जाते हैं। तो ये थी आदर्शवाद के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो ये पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.